तो hello dear students and friends, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Supreme Court of India SCI Law Clerk recruitment 2024 के बारे में। तो इस वीडियो में जानेंगे हम Supreme Court of India के रिगार्डिंग लॉ क्लर्क के रिगार्डिंग नए भर्ती को जारी किया गया है। तो आपको बताएंगे कि इसके रिगार्डिंग एज लिमिट क्या मांगे गए हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, आपका सिलेबस क्या रहने वाला है, salary कितनी मिलेगी, काम क्या करना होगा, सिलेक्शन कैसे होगा, तमाम जानकारी को देने का प्रयास करेंगे। तो वीडियोस पे बने रहिएगा और कंप्लीट वीडियोस को वॉच कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियोस की ओर और जानते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की ओर, और वहां जाके आपको कंप्लीट डिटेल्स को देते हैं। एक एक चीज़ ध्यान से सुनिएगा, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। यदि फिर भी आपको कोई डाउट रहेगा तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। और स्टूडेंट सभी दोस्तों भाइयों से यह भी अपील रहेगा कि वीडियोस अच्छा लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियोस को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। तो हेलो स्टूडेंट्स, देख रहे होंगे आप, ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि Supreme Court of India के द्वारा recruitment सेल के द्वारा जारी किया गया है। यहाँ पे हम आपको बात करेंगे जो आपका ये पोस्ट है, इस पोस्ट का नाम क्या है स्टूडेंट्स, इस पोस्ट का नाम है आपका law clerk scheme of engagement engaging law clerk cum research associate और short term contractual assistant in the Supreme Court of India. ठीक है, तो ये आपका कह सकते हैं एक प्रकार से कंट्रेक्चुअल है। हालांकि कहने के लिए कंट्रेक्चुअल है, लेकिन इसके जो पीरियड होते हैं कॉन्ट्रैक्ट का वो बढ़ता रहता है। ठीक है, अगर ये हम ये नहीं कहेंगे पर पहले ही परमानेंट होगा, लेकिन हाँ कंट्रेक्चुअल लिखा गया है तो कंट्रेक्चुअल ही रहेगा, लेकिन आपका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो बढ़ता रहेगा। ठीक है, तो चलिए आपको हम सभी कुछ बताएंगे कि कॉन्ट्रैक्ट में कैसे कैसे salary दी जाएगी, कैसे कैसे क्या होगा। बहुत ही बेहतरीन salary स्ट्रक्चर है यहाँ पे, इसके लिए बहुत सारे लोग प्रिपरेशन करते हैं और फॉर्म भरते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले बात करेंगे आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो कब से कब तक भरा जाएगा, उसे समझ लीजिएगा। सबसे पहले यहाँ पे फॉर्म भरने का डेट जो है वो पच्चीस एक दो हज़ार चौबीस से लेकर पंद्रह दो दो हज़ार चौबीस तक इस फॉर्म को भरने का डेट रखा गया है स्टूडेंट्स। यहाँ पे जो एज लिमिट मांगा गया है आपसे उसको समझिएगा। आपका एज लिमिट बीस ईयर का मिनिमम से लेकर बत्तीस ईयर का मैक्सिमम होना चाहिए पंद्रह दो दो हज़ार चौबीस तक। आप अपने एज को पंद्रह दो दो हज़ार चौबीस तक अपने एज को आप यहाँ पे मैक्सिमम बत्तीस ईयर और मिनिमम ट्वेंटी ईयर को चेक कर सकते हैं कि इस डेट ऑफ बर्थ के तक आपका जो एज है वो कितना है। ठीक है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में सिंपल आपके पास ग्रेजुएट होना चाहिए किसमें आपका, यानी बैचलर डिग्री होना चाहिए लॉ में। ठीक है, बैचलर डिग्री यदि आपके पास लॉ में है तो आप इसके लिए आप एलिजिबल माने जाते हैं। यहाँ पे आपको एक प्रकार के एज भी दिया गया है कि यदि आपने फाइव ईयर का लॉ फॉर्म के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, यानी पाँच साल वाला जो डिग्री होता है इंटीग्रेटेड लॉ, उसके लिए आप अगर पढ़ रहे हैं तो अगर आपने फिफ्थ ईयर में है तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। या फिर अगर आप थ्री ईयर वाले लॉ डिग्री के लिए पढ़ाई कर रहे हैं तो आप अगर लास्ट ईयर यानी थ्री थर्ड ईयर में है तो आप इसके लिए एलिजिबल फिर भी माने जाएंगे। ठीक है, यानी कहने का मतलब आप फिफ्थ ईयर वाले होंगे, फिफ्थ पाँच ईयर वाले आपका डिग्री के रिगार्डिंग तो पाँचवें ईयर में होंगे तब भी भरेंगे, और तीस तीन ईयर वाले डिग्री के रिगार्डिंग पढ़ रहे होंगे आप तो तीसरे ईयर में होंगे आप तब भी भर सकते हैं। ठीक है, और सिंपल आपका लॉ मांगा गया है आपका बैचलर डिग्री इन लॉ। ठीक है, ये क्या है इसके रिगार्डिंग आपका कर सकते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन। अब हम बात करेंगे यहाँ पे मेथड ऑफ सिलेक्शन जो होगा वो किस प्रकार से होगा। तो यहाँ मेथड जो होगा आपके स्टूडेंट्स, ये आपके दो पार्ट में सिलेक्शन होंगे। कह सकते हैं कि आपका पहला पार्ट जो होगा पार्ट वन पार्ट टू ये रिटन एग्जामिनेशन होंगे, और पार्ट थ्री जो होगा वो इंटरव्यू होगा। पार्ट वन एंड पार्ट टू जो होंगे स्टूडेंट्स आपको एक ही दिन कंडक्ट करवाए जाएंगे, और जिसके के बीच में आपको थोड़ा सा गैप दिया जाएगा, टाइम गैप। ठीक है, जो कि टाइम गैप इसके बीच में आपको दिया जाएगा, और टाइम गैप के बाद आपका एग्जामिनेशन पार्ट टू का लिया जाएगा। ये टाइम पार्ट वन और पार्ट टू दोनों स्टूडेंट्स आपके एक ही दिन होंगे। ठीक है, और इसके होने के बाद आपको पार्ट थ्री के लिए बुलाया जाएगा, जो कि आपका इंटरव्यू रहेगा। अब हम जानेंगे यहाँ पे अगर टेस्ट सेंटर के बारे में बात करते हैं तो पार्ट वन पार्ट टू दोनों एक ही दिन होंगे, तो उसके टेस्ट सेंटर को आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। बिहार में अगर बात करते हैं तो पटना में सेंटर है, असम के गुवाहाटी में सेंटर है, भुवनेश्वर में सेंटर है, आपके गुजरात में, ठीक है, कोलकाता में सेंटर है। आप सभी सेंटर को चेक कर लेंगे। स्टूडेंट्स, एग्जामिनेशन का डेट जो है उसे समझ लीजिएगा। एग्जामिनेशन का जो डेट है वो आपका ये जो दस तीन दो हज़ार चौबीस तक आपके एग्जामिनेशन को कंडक्ट करवाया जाएगा और इसके जो आंसर के होंगे वो वो ग्यारह तीन दो हज़ार चौबीस तक भेज दिए जाएंगे और और आपके बारह तीन दो हज़ार चौबीस तक इसके क्या होंगे आपके कह सकते हैं कि इसका अगर ऑब्जेक्शन चाहिए होगा आपको किसी क्वेश्चन पे तो ऑब्जेक्शन भी आप कर पाएंगे, ठीक है। पार्ट वन जो रहेगा स्टूडेंट्स वो आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे जो कि एमसीक्यू होगा, ठीक है। पार्ट वन देखिए, पार्ट वन पार्ट टू दोनों एक ही दिन होगा, लेकिन पार्ट वन के बारे में बता रहे हैं जो कि एमसीक्यू होगा और पार्ट टू जो होगा स्टूडेंट्स ये क्या होंगे आपके सब्जेक्टिव टाइप होंगे, ठीक है। क्या होंगे, सब्जेक्टिव टाइप होंगे। तो चलिए जानते हैं एमसीक्यू होंगे तो क्या पूछे जाएंगे और सब्जेक्टिव होंगे तो क्या पूछे जाएंगे, ठीक है। उसके लिए हम आपको दूसरे नोटिफिकेशन पर ले चलते हैं जो कि एससीआई के द्वारा ही जारी किया गया है। स्टूडेंट्स, ये दोनों नोटिफिकेशन की लिंक जो है हम आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं आप, या फिर आप इसके लिए हमारे Telegram Channel से जुड़ सकते हैं। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Defence tutor जॉब अपडेट के नाम से चैनल है, आप उसे जाकर जुड़ जाइए ताकि आपको सारे अपडेट वहाँ पर मिलते रहते हैं। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में इन्फॉर्मेशन को। चलिए स्टूडेंट्स, आप यहाँ पे देखते चलिएगा ध्यान से। पार्ट वन जो होगा स्टूडेंट्स, इसमें आपके हंड्रेड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, प्रत्येक के एक आंसर एक मार्क्स दिए जाएंगे और आपके अढ़ाई घंटे का ये लगभग आपका एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। इसमें कि आपका क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जाएगा उसको समझिएगा। इसमें आपका पहला जो होगा रीडिंग कंप्रीहेंशन होगा, जो कि क्या होगा इंग्लिश में होगा और ये ऑब्जेक्टिव टाइप ही होंगे, तो आपको एक कंप्रीहेंशन दिया जाएगा और रीडिंग कंप्रीहेंशन को पढ़ के उसका आंसर देना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा जो होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप उसी में होगा जो कि एनालिटिकल क्वेश्चन होगा, जिसमें क्या होगा testing the candidate ability to understand and apply law, law के अंडरस्टैंडिंग, लॉ के बारे में आपको अप्लाई करना पड़ेगा, including the constitution of India, CrPC, CPC, I IPC, ये सभी जो आपको पढ़ना होगा लॉ के रिगार्डिंग वो सभी होंगे, ठीक है। फिर उसी में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे recent development and law law and jury jurisprudence, ठीक है, in the last one year, ठीक है, यानी पिछले एक साल के अंदर जो भी रिसेंट डेवलपमेंट हुआ है लॉ में या फिर ज्यूरिप्रूडेंस में जो भी लॉ आपका चेंजिंग हुआ है प्रूडेंस में, ठीक है। हालांकि कह सकते हैं कि पिछले जो भी लॉ में चेंज हुआ है या फिर कुछ भी नया जूरी के द्वारा कुछ नया चीज़ बताए गए हैं, ये सभी चीज़ रिलेटेड क्वेश्चन होंगे जो कि इसके बारे में आपको भली भांति पता होगा, ठीक है। हमें इसके बारे में उतना नहीं पता क्योंकि हमने लॉ तो किया नहीं है, ठीक है। तो आप इसे देख सकते हैं। यहाँ पे बात करते हैं स्टूडेंट्स, आपके निगेटिव मार्किंग में जीरो पॉइंट टू फाइव रखे गए हैं और एमसीक्यू क्वेश्चन होंगे जो कि हमने आपको कह दिया, ठीक है। बात समझ लेते हैं कि पार्ट वन के बाद पार्ट टू होगा, उसी दिन होगा, जिसमें कि आपका साढ़े तीन घंटा का एग्जामिनेशन होगा और including thirty minute reading, reading time and three hundred marks के एग्जामिनेशन होंगे, ठीक है। जिसमें कि क्वेश्चन जो होंगे वो आपके किस प्रकार से पूछे जाएंगे उसको समझिएगा। ये सब्जेक्टिव टाइप होंगे, जिसमें कि देखिएगा एक क्वेश्चन है जो कि ब्रीफ प्रिपरेशन होगा, ठीक है, जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं, पढ़ लीजिएगा इसके बारे में। फिर इसी में आपका क्वेश्चन टू होगा जो कि preparation of draft research memo होगा, ठीक है, जिसमें कि पाँच सौ से सात सौ के बीच में आपको आंसर राइटिंग करने होंगे, पचहत्तर मार्क्स के होंगे। फिर पार्ट थ्री जो होगा ये भी पचहत्तर मार्क्स का होगा, जो कि साढ़े तीन सौ से तीन पाँच सौ के बीच में आपको क्वेश्चन के आंसर देने पड़ेंगे, ठीक है।
तो ये क्या है इसकी रिगार्डिंग आपका क्या है आपका selection process है और उस selection process में स्टूडेंट्स आपके जो किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो आपको हमने यहाँ पे बता दिया, ठीक है। अब यहाँ पे समझते हैं थोड़ा सा salary स्ट्रक्चर के बारे में, आपका जो salary होगा वो किस तरह से होगा। तो चलिए स्टूडेंट्स आपको बता दें सभी दोस्तों भाइयों को कि यहाँ पे जो salary होंगे आपके, पढ़ लीजिएगा यहाँ से। यहाँ पे रिम्यूनरेशन में लिखा गया है कि अगर आप लॉ क्लर्क के पोस्ट पे जाते हैं तो आपको अस्सी हज़ार पर मंथ पर मंथ का क्या होगा, आपके जो असाइनमेंट टर्म होंगे उस समय तक आपको क्या होगा, ये salary दी जाएगी अस्सी हज़ार, ठीक है। इस, इसके बाद अस्सी हज़ार के बाद आपको कोई अलाउंसेस या फिर प्रिक्यूसाइट्स कोई भी, कहने का मतलब कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ आपको नहीं दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन जैसे ही आप पहले आपके बारह मंथ को कंप्लीट करेंगे, ट्वेल्व मंथ को कंप्लीट करेंगे, तो आपका जो रिम्यूनरेशन है यानी आपका जो salary है वो नब्बे हज़ार पर मंथ का हो जाएगा और इसके बाद आपको कोई भी अदर अलाउंसेस नहीं मिलेगा। और ये तब तक रहेगा जब तक आपके नेक्स्ट आपका कोई एक्सटेंशन नहीं होता है, ठीक है। फिर एक्सटेंशन अगर आपके कह सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट में हो गया तो फिर आपके salary भी बढ़ाया जा सकते हैं और आपका कॉन्ट्रैक्ट पीरियड भी बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। तो ये क्या है, इसके salary स्ट्रक्चर है। और क्लर्क का काम क्या होता है स्टूडेंट्स, आपको सिंपल बता दें, सारी कागजात जो भी दस्तावेज होते हैं उनसे रिलेटेड उनका काम होता है, उनको वहाँ पर सिखाया जाएगा सभी कुछ, आपको उस, उसी डॉक्यूमेंट्स रिलेटेड काम करने हैं। जो भी वहाँ पे आपके कह सकते हैं जज रहेंगे या फिर आपके जो सीनियर वहाँ पे रहेंगे उनको असिस्ट करना होगा और उनके सभी कागजों को आपको संभालना होगा और जो भी वो बोलेंगे उनके आधार पे आपको वहाँ पे काम करना होगा, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट रिलेटेड काम होंगे, अब पर्टिकुलर इसके अंदर एग्जैक्ट काम क्या है वो तो वहाँ पे जाएंगे तो आपको समझाया जाएगा, लेकिन आपके जो काम होंगे वो डॉक्यूमेंट रिलेटेड होंगे, कोई फील्ड work आपका नहीं होगा, ठीक है। तो ये क्या है इसकी तमाम जानकारी है जो कि हमने यहाँ पे देने का आपको प्रयास किया है। स्टूडेंट्स आपको यह भी अपील है कि कोई भी अगर जानकारी आपको अच्छी लगे हो, समझ में लगी आई हो, दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोज़ को भी लाइक कीजिएगा और कोई डाउट हो तो हमसे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर पूछिएगा। तो रखते हैं इस वीडियो को यहीं पे स्टूडेंट्स, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और तो तब तक के लिए सभी दोस्तों भाइयों के को बब्बा कहेंगे, तो बाय, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.